और इस वक्त की एक बड़ी ख़वर आपको बता दें मिठुन चक्रवर्ती कल बीजेपी की रैली में शामिल होंगे आपसे बस कुछी दिर पहले वो कॉलकाता पहुंचे और उस दौरान एवीपी नीउस से बात करते हुए उन्होंने खुद ये बात कही है कि हाँ मैं प्रदानमंतरी मोधी के ब्रिगेट ग्राउंड रैली में शामिल होने जा रहा हूँ तो मिठुन चक्रवर्ती ने एवीपी नीउस से रैली में शामिल होने की पुष्टी की है सुनिए हम इस वक कोलकाता यह पोर्ट पर रहे हैं और यहां पर आप देखिए वॉलिवूट की मशूर हस्ती मिठुन्दा है इस वक्त हमारे साथ मिठुन्दा कोलकाता में अभी अभी पहुंचें रात को साड़े ग्यारा बजे और नींद आखों में है मिठुन्दा नींद आ रह रहा हूं कल बारा बजे महां मुलाकात को लिए यह कोलकाता आके तो लोगों की निन उड़ आती है आप तो अपने घर लोटें पश्चम बंगाल में नहीं है मैं हूटल में रहता हूं नहीं तो जहां पोडूसर देता हूं है आप क्या बीजेपी में शामिल हो रहे हैं या अभी बहुत देर हो गई कर आपको मिलूंगा कर आज मैं किसी को कुछ नहीं बताया ना आप ना कोई कोई अलगर लग से मां किसी को कुछ नहीं बोला है एक शाइब मैं कुछ बोलूंगा आप सुनियेगा अच्छा आप मंच से बोलेंगे पूरे राज नहीं कुछ नहीं मालूम लेकिन इतना जरूर है कुछ तो हुगा ज़स्पीद है आपकी फिल्म का बनाए जारो चल चलिए थैंक यू राइट थैंक यू थैंक यू मुधंदा मुधंदा समय ठके हुए हैं लेकिन बहुत खुश हैं खोलकाता आकर और उन्होंन हाँ और क्या कहेंगे क्या करेंगे इस पर उन्होंने अभी खुलासा नहीं किया है लेकिन देखिए मिथंदा कल की सबसे बड़ी रैली पशिम बंगाल की अब तक की ब्रिगेड मैदान में प्रधानमंती नरिन मुदी संबोधित करने जा रहे हैं वहां उस वक्त चैमरामेन मनुच के साथ विकास भदोरिया एबीपी न्यूस कोल काता तो मिठुन चक्रबरती का ये एक्स्क्रूसिव इंटर्व्यू आपने एबीपी न्यूस पर देखा जिसमें खुद इस बात को सुईकारते हुए नजर आए कि कल बीजेपी की उस रैली में शामिल होने जा रहे हैं जहां मंच पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी होंगे तो रैली में शामिल होने की बात की पुष्टी खुद मिठुन चक्रबरती ने एबीपी न्यूस से की हैं अलाकि कुछ बाते वो छिपाते हुए भी नजर आ रहे थे उनका ये कहना था कि कुछ खुलासे में कल करूँगा बार बार जब उनसे पूछा जा रहा था कि क्या आप बीजेपी में शामिल होंगे या मंद से कुछ बोलने वाले हैं इस बारे में उनका कहना था कि मैं कल बताऊंगा